नरेंद्र मोदी सरकार के दो साल पूरे होने के मौके पर जाने माने एक्टर Naseeruddin Shah ने कहा है कि देश के नागरिकों को सरकार के प्रति धारणा बनाने से पहले उसे और समय देना चाहिए। हालाँकि उन्होंने पाठ्यक्रम में बदलाव को लेकर मोदी सरकार पर निशाना साधा है। Naseeruddin Shah ने कहा है कि वो कुछ पाठ्यक्रमों में किए गए बदलावों को लेकर चिंतित हैं। अपनी नई फिल्म waiting के प्रचार के लिए दिल्ली पहुँचे Naseeruddin Shah ने कहा कि मेरा मानना है कि सरकार में बैठे लोग इतने मूर्ख नहीं हैं कि वो देश को अंधेरे के दौर में ले जाएँ। Naseeruddin Shah ने Anupam Kher पर भी निशाना साधा। Naseeruddin Shah के मुताबिक वो व्यक्ति जो कभी Kashmir में नहीं रहा, उसने Kashmiri Pandits की लड़ाई शुरू की है। अचानक से वो एक विस्थापित कश्मीरी बन गया। नसीरुद्दीन ने राज्यसभा में गीतकार जावेद अख्तर द्वारा दिए गए बयानों का भी समर्थन किया है। उन्होंने कहा कि किसी को यह अधिकार नहीं है कि वो किसी दूसरे के देश प्रेम पर सवाल उठाए।